आज हम यहाँ पे बनाएँगे बिल्कुल मार्केट स्टाइल मोमोज रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे ले लेंगे एक कप के करीब मैदा। साथ ही में उसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून के करीब ऑयल और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक स्मूथ सा डो तैयार करेंगे। तो डो बनकर तैयार है। अब हम इस डो को ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। अब अगली तैयारी करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक कप के करीब कटी हुई पत्ता गोभी। हाफ़ कप हमने यहाँ पे शिमला मिर्च ली है। हाफ़ कप हम यहाँ पे यूज़ करेंगे गाजर। उसी के साथ साथ अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे हाफ़ कप के करीब प्याज। साथ ही में हम तीखे के लिए इसमें दो तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे। उसी के साथ साथ हम यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून के करीब हम यहाँ पे ऐड करेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, यानी काली मिर्च का पाउडर। उसी के साथ वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून हम यहाँ पे सोया सॉस ऐड करेंगे। One tablespoon red chilli sauce भी ऐड कर दिया है और वन टीस्पून के करीब हमने यहाँ पे वाइट विनेगर ऐड किया है। अब यहाँ पे पनीर ऐड करेंगे। तो हमने पनीर यहाँ पे घीस के ऐड किया है। अगर आपको पनीर ऐड नहीं करना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सिर्फ़ सब्जियों के साथ भी momos ki recipe बहुत ही टेस्टी बनती है। अब यहाँ पे एक पैन ले लेंगे और उसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून के करीब ऑयल और जो भी सारी सब्ज़ियाँ हमने यहाँ पे ली है वो सभी इसमें ऐड कर देंगे। और तेज़ आँच रखते हुए हम इसे अच्छे से भून लेंगे जब तक कि ये सब्जियों का जो पानी है वो ड्राई ना हो जाए। लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं। याद रखिए, हाई फ्लेम पे ही हमें सब्जियों को पकाना है। सब्जियों को साइड में रख देंगे और अब यहाँ पे हमने डो लिया है, उसमें फिर से थोड़ा सा ऑयल ऐड करके इसे मसल लिया है। थोड़ा सा ही मसलना है, ज़्यादा नहीं। अब ये रेडी हो चुका है। अब हम छोटे छोटे इसमें से बॉल निकालेंगे, जिस भी साइज़ का आपको मोमोज बनाना है उतनी। तो छोटे छोटे ही मोमोज बनाइए, बहुत टेस्टी बनते हैं। ज़्यादा बड़े बनाएँगे तो उतने टेस्टी नहीं लगते। तो कटोरी के मदद से हमने यहाँ पे इसके गोल गोल कट कर लिया है। आप चाहे तो बेल कर भी छोटी छोटी पूरियाँ बना सकते हैं। अब इसमें स्टफिंग ऐड करेंगे। स्टफिंग ऐड करने के बाद जो है हमें इसे इस प्रकार से लॉक कर देना है। जैसे कि आप मोदक बनाते हैं उस तरीके का भी शेप दे सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो आप वैसा शेप इसको दे सकते हैं। तो अच्छे से लॉक कर लिया है हमने इसे, बिल्कुल इसी तरीके से बनाना है। तो सारे मोमोज बनकर तैयार है। एक प्लेट को हमने यहाँ पे ऑयल लगा लिया है। ऑयल से ग्रीस करने के बाद प्लेट के ऊपर मोमोज रख दिए हैं। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो कढ़ाई में नीचे हमने पानी रखा है, उसमें स्टैंड रखकर उसके ऊपर मोमोज रख दिए हैं। अब मोमोज को हम पंद्रह मिनट के लिए पकाएँगे। तो मोमोज बनकर बिल्कुल तैयार है। पंद्रह मिनट के बाद हमने इसे सर्विंग कर लिया है। शेजवान चटनी के साथ आपको इसे सर्व करना है। बहुत ही टेस्टी बनते वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।